बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com खास बात क्या राशिफल के आखर में आपको बताएंगे कि ऐसा स्पेशल उपाए जो आपके जीवन की किसी खास समझ से आपको चुटकियों में दूर भगाए इस से पहले कि मैं राशिफल की शुरुबात करूँ मैं आप सभी से निवे दिन करूँगा कि एस्टो तक को ला अब भढ़ते हैं आगे और राशिफल में सबसे पहले बात करेंगे पंचांकी तो दिन है रविवार का तारीक है 29 अगस्त 2021 भाद्रपद कृष्ण सप्तमी परचंद्रमा मेश राशी और कृतिका नक्षत्र में रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में भागयांक रहेगा छै श शाम को 6 बचकर 46 मिनट तक बहदरा रहेगी सुबह 5 अठावन से लेकर सुबह 10 बचकर 9 मिनट तक विशेश क्या है त्री पुष्कर योग है जिहां जिसमें किये गए काम तीन बार रिपीट होते हैं बहुत शुब योग होता है ये रहेगा सुबह 5 अठावन से लेकर रात को 11 बचकर 25 मिनट तक दिन का सबसे शुब महरत रहेगा दोपहर को ढ़ाई बज़े से लेकर शाम को 3 बचकर 21 मिनट तक और विशेश क्या है भानू सब्तमी है भगवान सूर्य देव का विशेश दिन और शीतला सब्तमी भी है इससे शीतला शातम कहते हैं सीतला शातम और भाद्रपद कार्तिकाई दीपम भी है भगवान शंकर का विशेश दिन है जिस दिन दीपक जलाए जाते हैं संध्या के समय में तेल के तो आज का जो हमारा स्पेशल उपाए है वो जड़ावा है नेतर रोगों से संब्दित क्या आपके बच्चे की नजर कमजोर है क्या आ राशी फल को आखिर तक देखना पड़ेगा तो चलिए राशी फल के शुरुआत करते हैं राशी नमबर एक मेश एनिगे एरिस के साथ में मेश राशी वालों व्यक्तित्व आकरशक बनेगा पहला चंद्रमा है रचनातमकाम जो है वो सफल होंगे चात्रा चात्रों की वि दूसरे राशी व्रिश यानि के टारस की व्रिश राशी वालों सेहत अच्छी रहेगी उत्साहा से भरे रहेंगे हर काम पूरा होगा खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है कारोबार में नए अफसर मिल सकते हैं चात्रा अच्छे संस्थान में दाखिले की योजना बनाएं का फल आपको मिल सकता है सूचे वे सभी काम आपके पूरे हो सकते हैं शादी शुदा जीवन भैतर बन सकता है संतान को प्रोटसाहित भी करेंगे एक छोटा सा उपाय है आपके लिए वो है गरी महिला को सेब घदान कर दीजे लकी नमबर आपके लिए दो रहेगा लकी कलर रहेगा सफेद आपके लिए बात करेंगे चौथी राशी कर्क यानि की कैंसर की कर्क राशी वालों नए कारोबार की शुरुवात जो है वो सफल रह सकती है काम अधिक होने के कारण मेहनत जादा करेंगे बड़ा धनलाव होने के योग हैं पुराने दोस्ते अन्बन के योग परीजन विवहार से नाराज हो सकते हैं आपके चोटा सोपाई जरू कीज़े घर की पूर्व दिशा में टामिय का बर्तन रखिए लगे नमबर आठ रहेगा लगी कलर रहेगा नीला आपके लिए बात करते हैं राशी नमबर पाँच सिंग यानिक लिए कि सिंग राशिवालों लेन देन में आपको सतर्क रहना होगा अन्यता परिशानी आ सकती है माता पिता के आशिरवयत से कामकाच की बाधाएं दूर हो सकती है चात्रों का आत्म विश्वाश जो है वो बढ़ सकता है बच्चों के साथ घूम फिर कर कहीं भार एंजॉय करेंग कामकाच की समस्या जल्द सुलच जाएगी धहरे से काम लेना फलाई रह सकता है आपके लिए आर्थिक स्तिती मजबूत बन सकती है खास विक्ति से मुलाकात लाब दे सकती है पारिवारिक तालमेल भी अच्छा रहेगा एक छोटा सो पाई जरू करें दूद में थोड़ा स शहद मिलाकर पिए लखी नमबर आपके लिए दो रहेगा लखी कला रहेगा सफेद आपके लिए बात करेंगे साथवी राशी तुला यानि के लिबरा की तुला राशी वालों नए काम में साबधानी रखनी होगी आपको कारोबारी काम में मदद ना मिलने से कुछ परिश बात करेंगे आठवी राशी व्रिष्चिक यानि के स्कौर्पियों के व्रिष्चिक राशी वालों मन जो है आपका प्रसंद रह सकता है और सेहत पर आपको ध्यान देना होगा आर्थिक पक्षाला की मुझबूत रहेगा खास व्यक्ति से मुलाकात भविश्य में बड़ा ल भी आपके लिए बात करेंगे नवी राशी धनू यानि कि सेजिटेरियस के धनू राशी वालों आर्थिक सफलता आपको मिल सकती है सुख पर आप तो हो सकता है जरुत मंदों की मदद करेंगे आप पारे बार एक माहुल जो है वो खोशनमा बना रह सकता है रिष्टेदार आपके लिए नौ रहेगा लखे कल रहेगा नारंगी आपके लिए बात करते हैं दसफी राशी मकर यानि की केप्रिकौन की मकर राशी वालों वहां चलाते समय आपको सावधान रहना होगा बहुत सतरकता से ऑनलाइन निवेश करें अन्यता ना करें मैतपूर्ण कामों पर नौ करके ओम कजाब कर लिए लखे नंबर आपके लिए पांच रहेगा लखे कल रहेगा हराब के लिए बात करेंगे ग्यारवी राशी कुम्भ यानि के अक्वेरियस की कुम्भ राशी वालों आर्थिक मजबूती लाने के प्रियासों में आपको सफलता मिल सकती है नई य नंबर आपके लिए पांच रहेगा लखे कल रहेगा खराब का आपके लिए बात करेंगे बारवी राशी मीन यानि पाइसेस की मीन राशी वालों कार शमता से भविश्य में लाब होगा उधार दिया हुआ पैसा आपको वापिस मिल सकता है कारोबारियों की किसमत नजर आते हैं जीवन साती के साथ घरीलू खरीदारी के लिए जा सकते हैं जीरा के दाने जल प्रवा करेंगे उपाए है आपके लिए लखे नंबर आपके लिए नो रहेगा लखे कल रहेगा ना रंगी आपके लिए तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाएगा भानू सब्तिमी का विशेश दिन है, सीतला सब्तिमी है और विशेश कार्थिकाई दीपव है, ये जोती का दिन है, जोती मतलब आखें, जोतिश वेदा न चक्षू, जोतिश वेदू की आखें, किसी भी तरीके की आखों की प्रॉब्लम के लिए ये विशेश दिन है, सूर्य देव पर जल चड़ाएं और बचावा जो जल है थोड़ा सा आधा लोटा चड़ा दे आधा बचा रहने दे और उससे आँखें धोएं आश्वस्त कर रहा हूं आपको जल्द से जल्द आँखों की समस्या से निजात मिलेगी और इस पूरे प्रोसेस में एक विशेश मंत्र का जाब करें ध्यान से सुनियेगा ओम जोतिरगन नाम पतये नमहा ओम जोतिरगन नाम पतये नमहा इस मंत्र का जाब करें आश्वस्त करता हूं आखों के समस्या का निदान जरूर होगा तो मित्रों आच के लिए बस इतना ही कल आप से फिर मिलाकात होगी तब तक द अब आदे बगो